विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें।
नमस्कार, कर्मायुर्वेदा के YouTube channel kidney treatment without dialysis में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल पर किडनी की बीमारी व इसके आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। लीजिए, हर शनिवार की तरह हम फिर हाजिर हैं आपके सवालों के जवाब लेकर, जहां हम किडनी से जुड़े आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करते हैं। आज का हमारा उन्नीसवां एपिसोड है। हम आपको बता दें, अब से चाहे तो आप अपना नंबर भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर दे सकते हैं। हमारे एक्सपर्ट्स आपसे खुद जुड़ने का प्रयास करेंगे। लॉकडाउन के बीच आज हम आपको एक ज़रूरी बात भी बताएंगे और हमें यकीन है कि यह सुनकर आपको बहुत खुशी होगी, लेकिन ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें, वो भी बिना स्किप किए। चलिए सवाल जवाब शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल हमसे किया है मनीष प्रसाद जी ने। मनीष जी ने हमसे पूछा है, क्या किडनी रोगी एग खा सकते हैं? यदि हाँ तो कितना? मनीष जी, सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। जी हाँ, किडनी रोगी एग खा सकते हैं, लेकिन उन्हें सिर्फ सफ़ेद भाग ही खाना चाहिए, उसका योक यानी पीला भाग ना खाएं। अब क्योंकि हर किडनी रोगी की कंडीशन अलग-अलग होती है, ऐसे में ऐसे में कोई भी चीज़ आपको अपने स्वास्थ्य के अनुसार ही लेनी चाहिए। ये डिपेंड करता है आपकी बीमारी की स्टेज पर, आपके जीएफआर पर, आपके केएफटी टेस्ट पर। आप अपने रिपोर्ट्स के आधार पर डॉक्टर से सलाह लेकर ही अपने लिए एग की सही मात्रा चुनें। दूसरा सवाल है, क्या किडनी रोगी जिसका creatinine 3.6 है, क्या वह अपने भोजन में नींबू का प्रयोग कर सकता है? नहीं, किडनी रोगियों को lemon बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। नींबू में मौजूद सिट्रिक एसिड आपकी किडनी के लिए फायदेमंद नहीं होता। अगला सवाल है आयुषी कुमार जी का। इन्होंने हमसे पूछा है कि किडनी रोगी को चपाती के लिए कौन से आटे का प्रयोग करना चाहिए। आयुषी जी, किडनी रोगियों के लिए होल व्हीट फ्लोर ही सबसे फायदेमंद माना जाता है। आप अपने भोजन में इसी का प्रयोग करें, इससे आपको जरूर फायदा होगा। वीडियो की शुरुआत में हमने आपको बताया था कि आज हम एक अनाउंसमेंट करने वाले हैं, तो अब आपको बता दें वो अनाउंसमेंट क्या है। अब से हम कर्मायुर्वेदा हफ्ते में एक बार नहीं बल्कि दो बार हाजिर होंगे और देंगे आपके सभी सवालों का जवाब। जी हाँ, अब से हर गुरुवार और शनिवार हम हाजिर होंगे आपके सभी सवालों के जवाब लेकर। वन वीक टू एपिसोड्स, यानी आपका कोई भी सवाल छूट नहीं पाएगा, आपके हर सवाल का जवाब जरूर मिलेगा। अगले सवाल की ओर चलते हैं। ये सवाल हमसे किया है काजल अग्रवाल जी ने और इनका सवाल है, क्या किडनी रोगी Kakdi की सब्जी खा सकते हैं? काजल जी, हमारे शो को रेगुलरली फॉलो करने के लिए धन्यवाद। जी हाँ, Kakdi के इतने अतुल्य फायदे होने के बावजूद किडनी रोगियों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इसमें मौजूद पोटेशियम की अधिक मात्रा होने की वजह से ये किडनी रोगियों के लिए ठीक नहीं है, बल्कि ये उनका स्वास्थ्य बिगाड़ सकती है। गर्मियों में Kakdi अवॉइड करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए ज़रूरी है।
आज का पांचवा सवाल, ये सवाल है, क्या किडनी रोगी Dialysis के समय गाय का दूध पी सकते हैं? ये सवाल हमसे किया है श्रीमान सुरेश मिश्रा जी ने। सुरेश जी, Dialysis पर रोगी गाय का दूध पी सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है आपके केएफटी रिपोर्ट पर। यदि आपका स्वास्थ्य ठीक है और आपके रिपोर्ट्स में फास्फोरस की मात्रा नियमित है तो आप इसका सेवन करें, वो भी डाइटिशियन की सलाह के बाद, लेकिन इससे बना घी या मक्खन ना खाएं। और अब आज का आखिरी सवाल, सवाल पूछने वाले हैं संजय गौंड जी। इन्होंने हमसे सवाल किया है, क्या किडनी की बीमारी में वे हरी पत्ते वाली प्याज की सब्जी का सेवन कर सकते हैं? संजय जी, सवाल पूछने के लिए धन्यवाद। संजय जी, आपके लिए ये जान लेना बहुत ही ज़रूरी है कि किडनी रोगी को सभी हरी पत्तेदार सब्जियां अवॉइड करनी चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियां आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक हो सकती हैं। हरी पत्ते वाले प्याज भी आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, इसलिए आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। तो ये थे आज के ज़रूरी सवाल। आशा है आपको आपके सभी सवालों के जवाब ज़रूर मिले होंगे। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे नए सवालों के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और अपने घरों में रहें। आयुर्वेदिक जीवन शैली अपनाएं, योग करें, एक अच्छा पौष्टिक आहार लें। अगर आप या आपका कोई भी परिजन किडनी की बीमारी से पीड़ित है तो कर्मायुर्वेदा में संपर्क करें और पाएं किडनी से जुड़ी हर समस्या का हल। कर्मायुर्वेदा का पता और हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। आप सभी के कमेंट्स हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। ऐसी ही ज़रूरी जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर हम जल्दी फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और खुश रहें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।